ओम नमः शिवाय। नमस्कार दोस्तों, आपके अपने चैनल PURITY OF LIFE में मैं Neelam Shukla आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। दोस्तों, अमावस्या तिथि वैसे तो हर महीने में आती है, लेकिन जब यह अमावस्या तिथि माघ मास में आती है तो इसका महत्व कई गुना बढ़ जाता है। शास्त्रों के अनुसार इस अमावस्या को मौनी अमावस्या कहा जाता है और जैसे कि नाम से ही प्रतीत होता है, मौनी का मतलब होता है मौन रहना। मौन रहकर हम इस दिन स्नान करते हैं, मौन रहकर दान देते हैं, मौन रहकर पूरे दिन व्रत धारण करते हैं, जिसका महत्व कई गुना होता है। इस दिन मौन रहकर गंगा नदी में स्नान करने से जन्म जन्म के पाप दूर हो जाते हैं, समस्त प्रकार के पुण्य फल की प्राप्ति होती है अगर आप मौन रहकर गंगा स्नान के बाद दान करते हैं तो। शास्त्रों में मौनी अमावस्या के दिन प्रयागराज के संगम में स्नान का विशेष महत्व बताया गया है। इस दिन यहाँ देव आते हैं और पितृ भी आते हैं, तो देव और पितरों का संगम होता है। शास्त्रों में ऐसा कहा गया है कि माघ के महीने में देवतागण प्रयागराज आकर अदृश्य रूप से गंगा में स्नान करते हैं, यानी संगम में स्नान करते हैं। वही मौनी अमावस्या के दिन पितृगण भी पितृलोक से संगम में स्नान करने आते हैं और इस तरह देवता और पितरों का इस दिन संगम होता है। तो इस दिन जो भी भक्त माघ मास में गंगा स्नान के लिए जाते हैं, बहुत से लोग तो इस पूरे महीने में माघ मास में कल्पवास करते हैं, मतलब पूरे महीने गंगा के तट पर रहते हैं, प्रतिदिन गंगा में स्नान करते हैं, दान करते हैं। इसका बहुत अधिक पुण्य फल प्राप्त होता है, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि माघ मास में गंगा स्नान करने देवता भी पृथ्वी लोक पर आते हैं, प्रयागराज के संगम में आते हैं। तो बहुत महत्वपूर्ण होता है गंगा में स्नान करना। लेकिन अगर आप गंगा में स्नान नहीं कर पाते हैं तो अपने घर में भी आप गंगा जल मिश्रित जल से स्नान करें, ये भी बहुत श्रेष्ठ माना जाता है। इस दिन मतलब जो हम जप करते हैं, तप करते हैं, या गंगा में स्नान करते हैं, या गंगा तुल्य किसी भी नदी में स्नान करते हैं, यज्ञ करते हैं, हवन करते हैं, तो इसका फल कई गुना प्राप्त होता है। तो मौनी अमावस्या का हमारे शास्त्रों में इतना अधिक महत्व बताया गया है कि इस दिन किया गया स्नान, दान, जप जन्म जन्मांतर के पापों से मुक्ति दिलाता है, समस्त प्रकार के दुख दरिद्रता से मुक्ति हो जाती है और समस्त प्रकार की मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। तो शास्त्रों में मौनी अमावस्या को बहुत अधिक पुण्य फल देने वाला दिन माना गया है। आज की वीडियो में मैं आपसे बात करने वाली हूँ मौनी अमावस्या के बारे में। कई लोगों के मन में कई तरह के संशय हैं मौनी अमावस्या यानी माघी अमावस्या को लेकर। कई लोगों को लग रहा है कि इस बार सोमवती अमावस्या है, तो कुछ लोग इसी संशय में हैं कि सोमवती अमावस्या है तो हमें पीपल की फेरी करनी है, यानी कि पीपल में जो पूजा की जाती है सोमवती अमावस्या पर, वो विशेष पूजा हम करेंगे। इसके साथ ही आज व्रत भी धारण किया जाता है सोमवती अमावस्या का। तो ये सभी संशय आज की वीडियो में मैं आपके दूर करने वाली हूँ कि क्या इस बार की जो मौनी अमावस्या है वो सोमवती अमावस्या है, क्या हमें पीपल की पूजा सोमवती अमावस्या की तरह करनी है, व्रत रखना है।
तो आपके सभी संशय का समाधान आज की वीडियो में हो जाएगा। मौनी अमावस्या पर हमें क्या करना चाहिए, पीपल की पूजा किस प्रकार से करनी चाहिए, कौन से विशेष उपाय करने चाहिए, ये समस्त जानकारी आपको आज की वीडियो में शेयर करने वाली हूँ। तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिए और अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो लाइक भी ज़रूर कीजिए, शेयर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए और बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाएगी। तो सबसे पहले अमावस्या तिथि के बारे में ही जान लेते हैं कि अमावस्या तिथि कब प्रारंभ हो रही है, कब समाप्त हो रही है और किस दिन की अमावस्या मान्य होगी। देखिए, अमावस्या तिथि प्रारंभ तो सोमवार के दिन ही हो रही है, यानी कि 31 जनवरी को प्रारंभ हो रही है दोपहर दो बजकर अठारह मिनट पर, और अमावस्या तिथि समाप्त होगी 1 फरवरी मंगलवार को सुबह ग्यारह बजकर पंद्रह मिनट पर। लेकिन अमावस्या तिथि जो सोमवती होती है उसमें हम प्रातःकाल जल्दी उठते हैं, स्नान करते हैं, व्रत धारण करते हैं, पीपल की पूजा करते हैं। यानी कि जो सूर्योदयकालीन अमावस्या होती है सोमवार के दिन, उस दिन सुबह हम पीपल की फेरी करते हैं, भांवर देते हैं, व्रत करते हैं या जो भी नियम सोमवती अमावस्या के हम पालन करना चाहते हैं वो करते हैं। लेकिन इस बार जो अमावस्या सोमवार को प्रारंभ होगी दोपहर के बाद हो रही है, यानी कि मध्यान्ह काल में हो रही है। और इस समय न तो आप पीपल की पूजा कर सकते हैं, ना आप फेरी कर सकते हैं, मतलब किसी भी प्रकार से ये सही नहीं होगा कि हम इसे सोमवती अमावस्या माने। हाँ, शाम के समय अमावस्या जरूर है, लेकिन अमावस्या तिथि का जो स्नान दान का नियम होता है वो सूर्योदयकालीन ही होता है। जब सूर्योदयकालीन में अमावस्या तिथि व्याप्त हो, उसी सूर्योदयकालीन अमावस्या पर अगर हम पूजा करते हैं, कोई भी व्रत धारण करते हैं, स्नान करते हैं, तो उसका फल हमें प्राप्त होता है। और वो हमें मिल रही है मंगलवार के दिन, जो कि सूर्योदयकालीन तिथि है। इसलिए इस बार की जो अमावस्या होगी, मौनी अमावस्या, 1 फरवरी मंगलवार के दिन होगी। और मंगलवार की वजह से इस अमावस्या को हम भौमवती अमावस्या कहेंगे। तो मौनी अमावस्या सोमवार के दिन नहीं है, किसी भी प्रकार से ये सोमवती अमावस्या नहीं होगी। मंगलवार के दिन अमावस्या होगी और मंगलवार के दिन हम पीपल की पूजा भी करेंगे और व्रत भी धारण करेंगे। अगर व्रत धारण करना चाहते हैं तो स्नान दान इत्यादि सब मंगलवार के दिन ही होगा। तो किस प्रकार से हमें पीपल की पूजा करनी है और किस समय करनी है ये जान लेते हैं। देखिए, पीपल की पूजा हम प्रातःकाल करेंगे, यानी कि सुबह के समय। तो पीपल में हमें क्या चीज़ें अर्पित करनी चाहिए पहले वो आप नोट कर लीजिए। थोड़ा सा आपको दूध जरूर आज अमावस्या पर पीपल में अर्पित करना चाहिए, पीपल की जड़ में अर्पित करना चाहिए। कच्चा दूध होना चाहिए, उबला नहीं होना चाहिए। गाय का मिल जाए सर्वश्रेष्ठ है, गाय का ना मिले जो भी उपलब्ध हो वो दूध आप ले लीजिए। थोड़ा सा कच्चा दूध अगर आप पीपल की जड़ में आज अर्पित करते हैं तो इससे आपके पितरों की भी कृपा मिलती है, भगवान श्री हरि विष्णु का भी आशीर्वाद होता है। और आज के दिन माँ लक्ष्मी पीपल के वृक्ष में निवास करती हैं श्री हरि विष्णु के साथ। तो जब हम आज पीपल की पूजा करते हैं तो माँ लक्ष्मी और श्री हरि विष्णु की कृपा हमें प्राप्त होती है। स्थिर लक्ष्मी का वास हमारे घर में होता है। इसलिए आज के दिन हमें पीपल में दूध जरूर अर्पित करना चाहिए, अगर उपलब्ध हो तो। ना हो तो कोई बात नहीं, आप जल अर्पित कर सकते हैं। तो आपको एक पात्र में थोड़ा सा जल लेना है, थोड़ा सा दूध उसमें डाल लीजिए। मीठा करने के लिए आप चाहें तो शहद डाल सकते हैं, मिश्री या बतासा ले सकते हैं, चीनी भी डाल सकते हैं। मतलब किसी भी तरह से हमें जल मीठा करना है तो कोई भी मीठी वस्तु डाल लीजिए और थोड़ा सा काला तिल उस जल में अवश्य डालें। इसके साथ ही अगर आपके पास पुष्प उपलब्ध हो तो पीले पुष्प या सफ़ेद पुष्प भी ले सकते हैं। धूप दीप इत्यादि लेकर हमें पीपल के पेड़ के पास जाना है। पीपल वृक्ष जो कि पूजित वृक्ष होते हैं, ऐसे वृक्षों के पूजन से ज़्यादा अधिक शुभ फल की प्राप्ति होती है। तो अगर आपके घर के आसपास इस तरह का वृक्ष है जहां पर पीपल की पूजा होती है नियमित, ऐसे वृक्ष के पास जाकर पूजा करते हैं तो ज़्यादा श्रेष्ठ होगा। आप ये सभी सामग्री लेकर पीपल के वृक्ष के पास जाएं, पीपल वृक्ष को प्रणाम कीजिए, क्योंकि इसमें हमारे सभी देवी देवताओं का वास होता है, हमारे पितरों का वास होता है। तो जब हम पीपल की पूजा करते हैं, एकमात्र पीपल की पूजा से समस्त देवी देवताओं की पूजा हो जाती है, समस्त पितरों की पूजा हो जाती है और सबका आशीर्वाद हमें प्राप्त हो जाता है। इसलिए कोई भी पूजा जो हम घर में करते हैं या जो भी मंदिर जाकर करते हैं, उसकी बजाय पीपल के वृक्ष की पूजा विशेष फलदायी होती है, शीघ्र फल देने वाली होती है, समस्त मनोकामनाओं को पूर्ण करने वाली होती है पीपल की पूजा। पीपल की जड़ में ये सभी वस्तु अर्पित करने के बाद आप वहाँ पे धूप प्रज्वलित करें, दीप प्रज्वलित करें। आज पीपल वृक्ष के नीचे सरसों के तेल का दीपक प्रज्वलित करना चाहिए और दीपक में थोड़े से काले तिल जरूर डाल दीजिए। इसके बाद पीपल की परिक्रमा करें आप। आप चाहें तो सात परिक्रमा कर सकते हैं, ग्यारह परिक्रमा कर सकते हैं, इक्कीस परिक्रमा कर सकते हैं या एक सौ आठ परिक्रमा भी कर सकते हैं। आज के दिन यानी मौनी अमावस्या पर एक सौ आठ परिक्रमा करने से समस्त प्रकार के जीवन की जो परेशानियां हैं उनसे मुक्ति मिलती है, संघर्ष से मुक्ति मिलती है। अगर जीवन में बहुत अधिक परेशानियां हैं, बहुत अधिक स्ट्रगल है आपकी लाइफ में, तो आपको चाहिए कि आज आप पीपल की एक सौ आठ परिक्रमा करें। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः, इस मंत्र का जप करते हुए, या आप चाहें तो ओम नमः शिवाय का भी जप कर सकते हैं। आज पीपल वृक्ष के नीचे अपने समस्त पितरों का ध्यान करते हुए अपनी परेशानियां कहने से मन की समस्त परेशानियां दूर होती हैं, जीवन की समस्त परेशानियां दूर होती हैं और मन की चाहे कोई भी कामना हो, पीपल वृक्ष के नीचे आज आप अगर कहते हैं, अपने पितरों का ध्यान करते हुए, सभी देवी देवताओं का ध्यान करते हुए, श्री हरि विष्णु को मन में स्मरण करते हुए और माँ लक्ष्मी शिव जी का ध्यान करते हुए, निश्चित ही आपके मन की वो कामना पूर्ण होती है। दोस्तों, मौनी अमावस्या पर मौन रहकर स्नान करने का नियम है। वैसे प्रतिदिन जब हम स्नान करते हैं तो हमें कभी भी मौन नहीं रहना चाहिए, मौन होकर स्नान नहीं करना चाहिए। लेकिन मौनी अमावस्या पर यह शास्त्रों में कहा गया है कि आज हमें मौन रहकर ही स्नान करना चाहिए और मौन रहकर दान करना चाहिए। इससे उस स्नान का, दान का फल कई गुना प्राप्त हो जाता है। तो आज जब आप स्नान करते हैं, किसी भी प्रकार से मंत्र उच्चारण न करते हुए मन में आप मानसिक रूप से भगवान के मंत्र का जप कर सकते हैं, लेकिन बोलकर मंत्रों का उच्चारण नहीं करना चाहिए, या फिर जब आप मंत्र जप कर रहे हो आपकी जिह्वा नहीं हिलनी चाहिए, आपके होंठ नहीं हिलना चाहिए। इस प्रकार से अगर आप स्नान करते हैं, माँ गंगा का स्मरण मन में करते हुए, पवित्र नदियों का स्मरण करते हुए और स्नान के जल में थोड़ा सा गंगा जल, थोड़े से काले तिल डालकर स्नान करें तो इससे घर में रहकर भी आपको गंगा स्नान के बराबर ही पुण्य फल प्राप्त होता है। और इसके साथ ही जब आप दान कर रहे हैं तब भी आपको मौन रहकर दान करना है। आज के दिन ज़्यादा से ज़्यादा समय मौन रहना चाहिए, क्रोध नहीं करना चाहिए, किसी को अपशब्द नहीं कहना चाहिए, किसी की चुगली नहीं करनी चाहिए, किसी को भी गलत शब्द नहीं बोलने चाहिए। मतलब अगर आप बोलते भी हैं तो आप शुभ बोलें, भगवान श्री हरि के नाम का स्मरण करें, शिव जी के नाम का स्मरण करें, मंत्रों का जप करें, अच्छा बोलें, मीठा बोलें। इससे मौन रहे बिना भी आपको मौनी अमावस्या का शुभ फल प्राप्त हो जाएगा। लेकिन अगर आप मौन हैं, मतलब मुंह से कुछ भी नहीं बोल रहे हैं और अंदर आपके विचारों में कुछ भी गलत चल रहा है, जैसे किसी के बारे में भी बुरा सोच रहे हैं, किसी के भी बारे में बुरा मन में विचार आ रहा है या गलत विचार मन में आ रहे हैं, तो मौन रहने का कोई फायदा नहीं। यानी कि मौनी अमावस्या का मतलब होता है पवित्र वचन, पवित्र विचारों के साथ, शुद्ध सात्विकता के साथ हम इस दिन को भगवान श्री हरिविष्णु के चरणों में ध्यान करते हुए बिताएं। तो आशा करती हूँ आज की वीडियो से आपको लाभ अवश्य होगा। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगी हो, लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर भी ज़रूर कीजिए फैमिली फ्रेंड्स के साथ। और चैनल पर पहली बार आए हैं, अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज की वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, बेल बटन को भी प्रेस कर लीजिए। इससे ये होगा कि इस चैनल पर जो नई वीडियो अपलोड होंगी उनकी नोटिफिकेशन आपको सही समय पर प्राप्त हो जाएगी। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।